सीबीओटी में आई तेजी से अर्जेंटीना सोया तेल में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। मलेशिया पाम तेल के उत्पादन की चिंता और बाहरी बाजारों के केएलसीई को सपोर्ट मिल रहा है। विदेशी बाजारों में रिकवरी के सहारे घरेलू बाजार में सोया और पाम तेल में पिछले कुछ दिनों से सुधार का रुख बना हुआ है। पाद जनवरी में बीते महीने की तुलना 12 प्रतिशत गिरकर सात लाख सत्तासी हजार टन आ गया। दरअसल भारत का पाम तेल का आयात जनवरी में तीन माह के निचले स्तर पर पहुंच गया। बीते महीने की तुलना में कच्चे पाम तेल का आयात 16 प्रतिशत गिरकर पाँच लाख इकतालीस हजार टन आ गया। प्राथमिक तौर पर कच्चे पाम तेल की खरीदारी में गिरावट के कारण पाम तेल के आयात पर खासा असर पड़ा है।